उत्रपरदेश के हरदोई में पढ़ने वाले काव अनंगपूर में नाली और सड़क खराप होने से सड़क पर जल भराव और कीचड की स्थिती पैदा हो गई है जिसके बाद ग्रामिनों ने कई बार ग्राम परधान से लेकर जीला प्रिशासन तक नाली और सड़क बनवाने की गुहार लगाई है लेकिन स्थिती जस्की तस रही आखिर ग्रामिनों ने नाराज होकर प्रिशासन को आईना दिखाने के लिए सड़क पर भरे कीचड में धान की पोधे रोप दी जाई जो शेत्र में चर्चा का विश्य बन गई है उतरपरदेश के हरदोई में शाहबाद तैसी शेत्र में पढ़ने वाली ग्राम अनंगपूर में नाली और सड़क की स्थिती खराब होने के चलते सड़क पर जल भराव और कीचड रहता है जिसके चलते आए दिन ग्रामीनों को परिशानियों का सामना करना पड़ रहा है जिसको लेकर कहीं बार ग्रामीनों दुआरा ग्राम परधान से शिकायत की गई नेकिन नाहीं नाली बनी नाहीं सड़क निर्मान हुआ जिसके चलते लगातार ग्रामीन सड़क पर भड़े कीचर से हो कर निकलने को मजबूर हो रही है वहीं ग्रामीनों द्वारा इसके लिए प्रशासन से भी गुहार लगाएगी लेकिन वहां से भी उनको निराशा ही हाथ लगी ठक हार कर ग्रामिनों ने प्रशासन और ग्राम प्रधान को आईना दिखाने के लिए सड़क पर भड़े कीचर और जल्भराव में धान की रपोई करना शुरू कर दिया ग्रामिनों का माना है कि ग्राम प्रधान गाव में कोई भी विकासकारिय नहीं करा रहा है बलकि विकासकारियों के लिए आया पैसा लगातार लूटने का काम कर रही है। ऐसे में प्रशासन अगर उन पर जल्द कारेवाही नहीं करेगा तो ग्रामिनों को मजबूरन आंदोलन करना पड़ सकता है। हर दो इस समधाता शाहिद अली के रिपॉर्ट। अब लोगों ने रोड पर धान लगाएं। आए ना समासी। स कःल आए वाख रैपूर्ट। प्रह आए झाल ना समासीं। कर दो कर दो कर दो कर दो सो झाल झाल झाल